आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, let's see the question इस Question में हमने यह वाली Algebraic Expression को Simplify करना है हमें इसे Solve करना है हम यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर तीन तरह की Brackets का यूज किया गया Square Bracket, Curl Bracket and Round Bracket हम पहले जान लेंगे कि कौन सी Bracket हमने कब खोलनी है सबसे पहले हमने खोलनी है Round Bracket Then हमने खोलनी है Curl Bracket और उसके बाद हमने खोलनी है Square Bracket तो यहां पर A- Square Bracket 2B- Curl Bracket 3A- Round Bracket 2B- 3C Round Bracket Close, Curl Bracket Close, Square Bracket Close हम पहले अब सबसे पहले Round Bracket Open करेंगे Round Bracket के बाद माइनस का साइन है तो इसका मतलब अंदर के सारे डिजिट्स के साइन चेंज हो जाएंगे तो यहां पर आ गया माइनस का 2B and Positive का 3C Curl Bracket Close, Square Bracket Close अब हम Curl Bracket उपन करेंगे Curl Bracket के बाहर भी माइनस का साइन है तो अंदर के सारी डिजिट्स के साइन चेंज हो जाएंगे तो यहां पर आ गया माइनस का 3A, Positive का 2B and Negative का 3C Square Bracket Close अब हम Like Terms को आपस में Add और Subtract कर लेंगे A minus Square Bracket minus 3A plus 4B minus 3C अब हम Square Bracket खुलेंगे Square Bracket के बाहर भी माइनस का साइन है तो यहां पर आ गया Positive का 3A, Negative का 4A and Positive का 3C अब Like और Unlike Terms आपस में Add करेंगे और Subtract करेंगे तो यहां पर आंसर आ गया हमारे पास 4A minus 4B plus 3C Thank you